गढ़चिरौली जिला एक सुदूर नक्सल प्रभावित, कमजोर और गैर औद्योगिक जिला है और आदिवासी अब भी वहां पारंपरिक खेती में लगे हुए हैं। उनके पास कृषि विकास के अलावा किसी अन्य उद्योग में कोई कौशल ही नहीं है, जिससे उनकी वित्तीय स्थिति और खराब हो जा रही है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए गढ़चिरौली पुलिस बल के दादालोरा खिड़की और प्रथम एजुकेशन फाउंडेशन रालेगांव ने संयुक्त रूप से सात छः दो हज़ार बाईस को पुलिस मुख्यालय में एकलव्य धाम में एक भव्य महिला रोजगार मेले का आयोजन किया, जिसका उद्देश्य दूर दराज के क्षेत्रों में आदिवासी बेरोजगार युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करना और उनका उत्थान करना है। उनके जीवन स्तर का आयोजन किया गया था। महिला रोजगार मेले में दूरस्थ क्षेत्रों में अतिथि एवं नर्सिंग सहायक प्रशिक्षण के लिए चयनित एक सौ सत्तावन युवतियों ने भाग लिया। इस अवसर पर सिलाई मशीन का प्रशिक्षण पूर्ण करने वाली सत्तावन महिला प्रशिक्षुओं को माननीय द्वारा सम्मानित किया गया। सांसद श्रीमती सुप्रिया ताई सुले द्वारा सिलाई मशीन का वितरण भी किया गया। साथ ही फर्स्ट एजुकेशन फाउंडेशन रालेगांव में हॉस्पिटलिटी एवं नर्सिंग असिस्टेंट ट्रेनिंग के लिए चयनित 100 महिला प्रशिक्षुओं को गुलाब व नियुक्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर मार्गदर्शन देते हुए सांसद श्रीमती सुप्रिया सुले ने गढ़चिरौली पुलिस बल की सराहना करते हुए कहा कि उन्हें जिले में बेरोजगार महिलाओं को रोजगार देने के साथ ही साथ विभिन्न सरकारी पहलुओं के माध्यम से युवाओं को रोजगार प्रदान करने के लिए पुलिस बल पर गर्व है। महिला रोजगार मेले की सफलता के लिए सिविल एक्शन शाखा के प्रभारी अधिकारी सपोनी महादेव शेलार और पुलिस अधिकारियों द्वारा विशेष प्रयास किया गया। BCN news गढ़चिरौली से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।